जब भी आप अपना computer या laptop स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपने laptop को 330 में चल us घर जैसे है अपको कम्ब्यूर को रिप्रेस करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि युटर करते हैं那麼 आपको मेरा नाम है निसान और आप देख रहे हैं सिर्खें कंप्यूटर अंटेक चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे कंप्यूटर मेरे जो रीफ्रेस बटन होता है तो हमंखता है पुराने computer होते थे तो उनमें ये चीजी होते थी कि उनको refresh करना पड़ता था लेकिन आज की latest जितने भी computer और laptop होते हैं वो उनको इस तरह से design किया रहता है इस तरह से उनका programming होता है कि वो खुद को auto refresh automatically हमेशा करते रहते हैं तो refresh button काम कैसे करता है उसकी चीजे क्या है यह सारी चीजे मैं आपको वीडियो में बताते जाता हूं तो पहले सबसे पहली बात कि जो हमारा desktop होता है desktop जो आपका computer जो screen होता है computer चालिव करने को जो screen दिखाए तो इसको desktop बोलते है उसमें user file के अंदर जब जाएंगे आप तो वहां पे आपको desktop की file मिलेगी अगर आप desktop पे चाहे computer में कोई सी भी तरह का software इंस्टॉल करते हैं तो उसका shortcut automatically बंद करके आपका desktop पे आ जाता है ठीक है पहली चीज यह हुए second चीज जब आप अगर कितुने files चाहे folder या song से किसी भी चीज को अगर आप मतलब manually उसको सदाकर रखना चाहते है alphabetical हो या फिर number के थुरू तो जब आप उसका सारे files को उठा करके किसी एक file में transfer करते हो किसी एक folder में रख देते हो और वहाँ उस folder में जाका एक बार जब आप refresh कर दोगे manually refresh कर दोगे right click करके आप refresh कर सकते है या फिर F5 के थूरू refresh कर सकते है तो उस टेम जब आप refresh करते हैं वह सारी चीज है तो वह सारी चीज़े फिर से clean हो जाएंगे सारी चीज़े दिखने लेंगे ठीक है next है कि अगर आप किसी folder का name change करते है इनको rename करते है मतलब कि तो अगर आप name change करने के बाद भाद भी same to same वही name दिख रहा है जो पहले था तो आप computer को अपने refresh करे F5 से करे या फिर से right click कर कर तो वह जो आपने name change किया वहां पर show होने लगता है ठीक है और एक चीज़ और जब next चीज़ वह जो है जब आप internet यूज़ कर रहे होते हैं और किसी website या कहीं पर आपके अपना कुछ काम कर रहे है और वहां पर वह पेज जो है आपका जो slow काम कर रहे है किसी तरह problem हो रहा ह बटन मिलेगा वह अलग अलग थोरी से उसके conditionals change हो जाती है लेकिन refresh जो बटन होता है हर जग अविलेबल होता है इस तरह से refresh बटन काम करता है क्यूंकि आप बहुत सारे मतलब लगभग 99% user ऐसे होता है कि बस computer start के अधनादन से 6 से 7 बार 8 पर 10 बार refresh करते हैं तो refresh करने से computer क speed पर कोई भी effect नहीं पड़ता है effect जहां पड़ता है वह सारी चीजे मैंने बताई जब आप किसी file folder को कहीं पर आकर रखते हैं order wise series में करना चाता है alphabetical रखना चाता है किसी file को delete करते हैं तो उसको refresh किजिए तो वह सारी चीजे दिखाने कि delete होई कि नहीं हुई है किसी file को rename कर करते हैं किसी browser में वहां का जो page कोई page अटका हुआ है तो उसको जो f5 refresh करेंगे तो वह reload हो करके फिर से आता है तो यह सारी चीजे refresh बटन से जूरी हुए है आप दिमाक्स निकाल दे कि computer में जो आप refresh करते हो start करते हो तो उससे computer के speed पर कोई effect परता है speed पर कोई effect नहीं परता यह आप computer और होने पर refresh करो यह ना करो computer खुद को automatic refresh continue करते रहता है वीडियो कैसा लागे हमें जरू बताए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दे शेयर करना ना भूले अगर आपका कोई भी question है इस इस लेटर तो comment box में comment क थैंक्स पर वचिंग